Hello students, welcome back to RBGood Ideas. Class 10 SST का जो एग्जाम है वो है 14 मई 2022 को। आप सभी के कमेंट्स आ रहे थे मैप को लेकर कि मैप का भी एक वीडियो डाला जाए टर्म 2 सिलेबस के अकॉर्डिंग। टर्म 2 में पहले बता दूं कि है क्या सिलेबस में हमारे कुछ ही मैप्स पूछे जाएंगे। वैसे तो मैप का आपको दो ही क्वेश्चन आएगा, बट उसके लिए भी आपको तैयारी तो करनी पड़ेगी। जैसे कि हिस्ट्री के second chapter nationalism in India से दो तरह के मैप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर एक, इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशंस के बारे में या फिर इंडियन नेशनल मूवमेंट के इंपॉर्टेंट सेंटर्स को लोकेट करने के लिए क्वेश्चन आएगा। उसके बाद दूसरे नंबर पर ज्योग्राफी के chapter 5 minerals and energy resources से सिर्फ और सिर्फ पावर प्लांट्स को लोकेट करने के लिए मैप का क्वेश्चन आएगा। तीसरे नंबर पर सिक्स्थ चैप्टर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज से cotton textile industries, iron and steel plants और मेजर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स को लोकेट करने के लिए सवाल आएंगे। चौथे नंबर पर chapter 7 life lines of national economy से मेजर पोर्ट्स और मेजर इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को लोकेट करना होगा। तो सिलेबस तो हमने देख लिया, समझ लिया, चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हिस्ट्री के Map work की। आपको इंडिया का एक आउटलाइन पॉलिटिकल मैप दिया जाएगा जिसमें आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशंस कहां हुए थे उस प्लेस को लोकेट करना होगा। इस बार आपको 3 कांग्रेस सेशंस दिए गए हैं। पहला कैलकाटा का कांग्रेस सेशन जो सितंबर 1920 में हुआ था। कैलकाटा का लोकेशन ये है यहां पर। दूसरा है नागपुर का कांग्रेस सेशन जो दिसंबर 1920 में अरेंज किया गया था। नागपुर का लोकेशन ये है, यहां पर रेड स्पॉट आपको दिखाई दे रहा है यहां महाराष्ट्र में। तीसरा है मद्रास का 1927 का कांग्रेस सेशन। मद्रास को अब चेन्नई कहते हैं, इसका लोकेशन यहां पर है तमिलनाडु स्टेट में। बस ये 3 कांग्रेस सेशंस ही आपको करने हैं इस बार। इसके बाद Map work के लिए हिस्ट्री से है important centres of Indian national movement. इस बार इस सेक्शन से आपको 6 सेंटर्स पढ़ने हैं। तो पहला है मूवमेंट ऑफ इंडिगो प्लांटर्स, ये है बिहार के चंपारण में, जिसको यहां पॉइंट नंबर 1 से लोकेट किया गया है। दूसरा है पेजेंट सत्याग्रह यानी किसान सत्याग्रह, इसका आंसर है गुजरात का खेड़ा, इसे पॉइंट नंबर 2 से शो किया गया है। तीसरा है कॉटन मिल वर्कर सत्याग्रह का सेंटर, इसका सेंटर है गुजरात का अहमदाबाद, जिसे पॉइंट नंबर 3 से शो किया गया है। अब चौथा है जलियांवाला बाग इंसिडेंट का सेंटर। जलियांवाला बाग अमृतसर में है, अमृतसर पंजाब में पड़ता है। इसे यहां मैप में पॉइंट नंबर 4 से शो किया है।
पांचवा है centre for calling of the non cooperation movement. Chauri Chaura में आंदोलनकारियों ने पुलिस थाने को जला दिया था, जिसमें कई पुलिस वाले जल मरे थे। गांधी जी ने दुखी होकर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया था, कॉल बैक कर लिया था। चौरी चौरा यूपी में है, जिसे मैप में पॉइंट नंबर फाइव से दिखाया गया है। छठा है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का सेंटर दांडी, यह गुजरात में पड़ता है। दांडी को मैप में पॉइंट नंबर सिक्स से शो किया है। हिस्ट्री के Map work का सेक्शन यहां पर फिनिश हो गया। अब हम लोग ज्योग्राफी के Map work सेक्शन में चलते हैं। ये तीसरा मैप है हमारा Powerplant से रिलेटेड। सबसे पहले है थर्मल Powerplants और फिर न्यूक्लियर प्लांट्स। इसमें आपको ये याद रखना है कि ये सारे Powerplants किस-किस स्टेट्स में हैं। थर्मल Powerplants को ब्लैक डॉट से शो किया गया है। नामरूप Powerplant है असम में, जिसे यहां पर शो किया गया है। उसके बाद है रामागुंडम Powerplant, जो कि तेलंगाना में है, जिसे यहां तेलंगाना में ब्लैक डॉट से शो किया गया है। फिर है सिंगरौली थर्मल Powerplant, यह है उत्तर प्रदेश में, इसे यहां यूपी में ब्लैक डॉट से दिखाया गया है। अब बारी है न्यूक्लियर Powerplants की। इसमें सबसे पहले है नरोरा न्यूक्लियर Powerplant, ये यूपी में है, इसे यूपी में रेड स्पॉट से शो किया गया है। दूसरा है तारापुर न्यूक्लियर प्लांट, ये महाराष्ट्र में है, ये है यहां पर रेड स्पॉट से शो किया गया है। तीसरा है काकरापारा न्यूक्लियर प्लांट, जो कि गुजरात में पड़ता है, ये देखिए गुजरात स्टेट में इस पोजीशन पर रेड स्पॉट से। और चौथा है कलपक्कम न्यूक्लियर Powerplant, ये तमिलनाडु में है, यहां पर ये है कलपक्कम की लोकेशन का रेड स्पॉट। अगला Map work है Cotton Textile Industries का। इस बार आपको पांच Cotton Textile सेंटर्स को करना है। इन Cotton Textile सेंटर्स को ब्लैक डॉट से शो किया गया है। पहला है मुंबई, जो महाराष्ट्र का कैपिटल भी है, इसकी लोकेशन ये है। दूसरा सेंटर है इंदौर, ये मध्य प्रदेश का सबसे पॉपुलर सिटी है और एक इंपॉर्टेंट Cotton Textile सेंटर भी है। मध्य प्रदेश के वेस्ट साउथ में यहां पर इसकी लोकेशन है। थर्ड सेंटर है सूरत, जो गुजरात में पड़ता है। गुजरात के वेस्ट साउथ पार्ट में यह स्थित है और सी कोस्ट के नजदीक लोकेटेड है। चौथा Cotton Textile सेंटर है कानपुर, जो यूपी में पड़ता है। यूपी के सेंट्रल पार्ट में यह सेंटर लोकेटेड है। पांचवा और लास्ट Cotton Textile सेंटर है कोयम्बटूर। कोयम्बटूर तमिलनाडु के वेस्ट नॉर्थ पार्ट में लोकेटेड है और केरल की बाउंड्री से सटा हुआ है। 2022 के Term 2 Exam के लिए Cotton Textile सेंटर्स का Map work हो गया। अब आयरन एंड स्टील प्लांट्स का Map work करते हैं। Term 2 के लिए six iron and steel plants को करना है। सबसे पहले है दुर्गापुर।
जो वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। यह है इसकी लोकेशन। दूसरा नंबर है बोकारो का। बोकारो झारखंड का एक इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल सिटी है और वेस्ट बंगाल की सीमा से सटा हुआ है। तीसरा सेंटर है जमशेदपुर, ये भी झारखंड में ही है और वेस्ट बंगाल से सटा है। ये झारखंड के ईस्ट साउथ पार्ट में है। चौथा स्टील सेंटर है भिलाई। भिलाई छत्तीसगढ़ में है और बिल्कुल सेंट्रल पार्ट में लोकेटेड है। पांचवा है विजयनगर, ये आंध्र प्रदेश के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में लोकेटेड है। लास्ट सेंटर है सलेम। सलेम तमिलनाडु का important iron and steel plant है। ये तमिलनाडु के वेस्ट नॉर्थर्न पार्ट में लगभग आंध्र प्रदेश के पास लोकेटेड है। अब सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क को इंडिया के मैप पर लोकेट करेंगे। आपको आठ सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स दिए गए हैं। पहला है नोएडा, जो उत्तर प्रदेश वेस्टर्न पार्ट में दिल्ली से बिल्कुल सटा हुआ है। दूसरा है गांधीनगर। गांधीनगर गुजरात का कैपिटल है, यह है गांधीनगर की लोकेशन। तीसरा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है मुंबई, महाराष्ट्र की राजधानी है और Cotton Textile Industries में मैं इसकी लोकेशन आपको बता चुका हूं। चौथा है पुणे। पुणे भी महाराष्ट्र में ही सिचुएटेड है, मुंबई से थोड़ा नीचे राइट साइड में ये इंपॉर्टेंट सेंटर लोकेटेड है। पांचवा है हैदराबाद। ये शहर तेलंगाना स्टेट का कैपिटल है और लगभग तेलंगाना के सेंट्रल पार्ट में प्रेजेंट है। छठा नंबर है बेंगलुरु का, हमारे देश का one of the most important software technology centre है। ये कर्नाटक का कैपिटल भी है और तमिलनाडु से सटा हुआ है। सातवां सॉफ्टवेयर पार्क है वंस अगेन चेन्नई। ये तमिलनाडु का कैपिटल सिटी है और तमिलनाडु के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में समुंदर के किनारे लोकेटेड है। आठवां और लास्ट है तिरुवनंतपुरम, जो केरल का कैपिटल है। ये केरल के सदर्न किनारे पर समुंदर के किनारे लोकेटेड है। आइए अब मेजर पोर्ट्स की लोकेशन को तैयार कर लेते हैं। पहला है कांडला, ये गुजरात में है, कच्छ की खाड़ी के पास लोकेटेड है। दूसरा है वंस अगेन हमारा मुंबई, इसकी लोकेशन के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं, ये अरेबियन सी के किनारे वेस्ट कोस्ट में लोकेटेड है। तीसरा पोर्ट है मर्मागांव पोर्ट, ये वेस्ट कोस्ट का एक मेजर पोर्ट है और गोवा में लोकेटेड है, ये भी अरेबियन सी के किनारे एस्टैब्लिश्ड है। चौथा नंबर आता है न्यू मैंगलोर का, ये कर्नाटक का एक मेजर पोर्ट है और केरल के जस्ट ऊपर अरेबियन सी के किनारे वेस्ट कोस्ट पर सिचुएटेड है। अब फिफ्थ नंबर आता है कोची का, ये केरल का एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है और केरल के साउथ वेस्टर्न पार्ट में अरेबियन सी के किनारे वेस्टर्न कोस्ट पर लोकेटेड है।
अब तूतीकोरिन की लोकेशन देखते हैं। तूतीकोरिन तमिलनाडु में पड़ता है। ये कोरोमंडल कोस्ट में बंगाल की खाड़ी के किनारे सिचुएटेड है। सातवां नंबर है वंस अगेन रिपीटेड चेन्नई का। ये तमिलनाडु का कैपिटल है और मेजर पोर्ट है। ये कोरोमंडल कोस्ट पर, इंडिया के साउथ ईस्टर्न कोस्ट पर, बंगाल की खाड़ी पर लोकेटेड है। अब विशाखापट्टनम की लोकेशन देखते हैं। ये आंध्र प्रदेश का पोर्ट सिटी है और बे ऑफ बंगाल पर सिचुएटेड है। आंध्र प्रदेश के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में इसका लोकेशन है। पारादीप उड़ीसा का एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है जो ईस्ट कोस्ट पर बे ऑफ बंगाल के शोर पर लोकेटेड है। लास्ट है हल्दिया, ये वेस्ट बंगाल में है। ये एक रिवर पोर्ट है और हुगली नदी के मुहाने पर बसा हुआ है। अब इंडिया के कुछ इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को देखते हैं जो टर्म टू 2022 के एग्जाम के लिए दिए गए हैं। इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स में आपको इंडिया के सिक्स एयरपोर्ट्स की मैप प्रैक्टिस करनी है। सबसे पहले है अमृतसर का राजा सासी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो पंजाब में लोकेटेड है। यह पंजाब के नॉर्थ वेस्टर्न साइड में पाकिस्तान की बाउंड्री के पास लोकेटेड है। अगला है दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली के साउथ ईस्ट पार्ट में है और उत्तर प्रदेश की सीमा के पास है। तीसरा है मुंबई का छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसकी लोकेशन देखिए। महाराष्ट्र के वेस्टर्न पार्ट में अरेबियन कोस्ट के नजदीक लगभग बीचों बीच लोकेटेड है। फिर चेन्नई का मीनामबक्कम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये एयरपोर्ट तमिलनाडु के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में बे ऑफ बंगाल के निकट ईस्टर्न कोस्ट पर लोकेटेड है। पांचवा नंबर है कोलकाता का नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट, ये भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। ये पश्चिम बंगाल में साउथ ईस्ट पार्ट में बांग्लादेश की वेस्टर्न बाउंड्री के पास लोकेटेड दिखाई देता है। लास्ट है हैदराबाद का राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो तेलंगाना में पड़ता है। ये एयरपोर्ट तेलंगाना के लगभग सेंट्रल पार्ट में लोकेटेड है। तो इस तरीके से आपको सारे के सारे टर्म टू के मैप आइटम्स परफेक्टली पता चल गए। आप इन मैप्स का फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, इससे रिवीजन में आपको बहुत मदद हो जाएगी। होपफुली आपको ये पूरा मैप आइटम अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। वीडियो को लाइक शेयर करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर लेना है अगर चैनल पर नए हो। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए गुड बाय।